हलो विवर्स, वेलकेम तू माई यूटीब चैनल, आज मैं आपको इस वीडियो में भारत के कुछ परशिद फोर्ट के बारे में बताऊंगी सबसे पहले हम बात करते हैं कुंभलगड का किला राजिस्थान राजिस्थान के राज सम्मन में स्थिद कुंभलगड फोर्ट का निर्मान महराना कुंभा ने करवाया था इस फोर्ट की दो खास विशेश्थाएं हैं पहली इस फोर्ट की दिवार विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दिवार है जो की 36 किलो मीटर लंबी और 15 फिट चौड़ी है इतनी चौड़ी की इस पर एक साथ पांच घोड़े दोड़ सकते हैं दूसरी इस दुर्ग के अंदर 360 से जादा मंदिर हैं जिन में से 300 प्राचीन जैन मंदिर तथा बाकी हिंदू मंदिर हैं ये एक अमेद किला है जिसे दुश्मन कभी अपने बल पर नहीं जीत पाया महरांगर किला राजिस्तान महरांगर किला राजिस्तान के जोदपूर शहर में स्तेत है ये 500 साल से भी जादा पुराना और सबसे बड़ा किला है ये किला काफी उचाई पर स्तेत है इसे राव जोदा दौरा बनवाया गया था इस किले में साप गेट हैं पर थे गेट राजा के किसी युद भी जीतने पर समारक के रूप में बनवाया गया था जैसल मेर किला राजस्तान ये दुनिया के सबसे बड़े किलो में से एक है और राजस्तान में स्थेत है इसे रावल जैस्वाल ने बनवाया था थार रेगिस्तान के बीचों बीच इस किले को बनवाया गया था चितोडगर किला राजिस्तान चितोडगर को किलो का शहर कहा जाता है यहां पर आपको भारत के सबसे पुराने और आकर्शक किले देखने को मिलेंगे उनी किलो में से एक चितोड का किला है यह किला बेराज नदी के किनारे बनाया गया है नदी के किनारे स्थित होने के कारण इसे पानी का किला भी कहा जाता है क्योंकि इस किले में चौरासी पानी की जिगे हैं जिन में से 24 आज के समय में सही स्थिती में है लाल किला दिल्ली भारत का सबसे आकरशक और फेमस किलो में लाल किला का नाम आता है ये किला दिल्ली में स्थित है इसे मुगल शाशक शाहजा ने बनवाया था इस किले की दिवाने लाल पत्थर की हैं यही वज़े है कि इसे लाल किला के नाम से जाना जाता है इस किले के अंदर देखने लाइख कई चीजे हैं मोती मस्जिद, दिवाने आम, दिवाने खास देखने के लिए काफी लोग रोज ही आते हैं यह किला युमना नदी के किनारे स्थित है लाल किला आगरा उतर प्रदेश के ताज महल से दो किलो मीटर की दूरी पर लाल किला बनाया गया है इस किले को सिकंदर लोधी ने आगरा में रहने के लिए बनवाया था इस किले को युनिसको विरासत में दरजा हासिल है यह युमना नदी के किनारे बनाया गया है उत्तर प्रदेश के बेस्ट टूरिस्ट प्लेस में आगरा का ये किला आता है गौालियर किला मद्रदेश गौालियर का किला राना मान सिंग तोमार ने मद्रदेश में बनवाया था ये किला एतिहासिक समारकों में से एक है इस किले के आकर्शन का केंद सास बहू मंदिर और गुजारी महल है इसमें मंदिर और म्यूजियूम भी है यह राच्षी समारक भारत के सबसे बड़े किलों में से एक है इस किले के महतव को याद रखने के लिए इस पर डाफ टिकेट भी जारी किया गया है गोलकॉंडा किला हैधराबाद आंदरपरदेश के हैधराबाद शहर में गोलकॉंडा किला काक्तिया राजा ने बनवाया था है यह किला अपने समुंदर इतियास और आजसी भावे सनचना के लिए जाना जाता है गोलकुंडा कोलूर जील के पास हीरे के खान के लिए फेमस है इस किले को हैदराबाद के साथ आश्चरे के रूप में जाना जाता है कांगडा किला हिमाचल, हिमाचल परदेश की कांगडा घाटी में बाणगंगा और माजी नदियों के संगर्पर कांगडा के शाही परिवार ने इस किले का निर्मान किया था यह किला दुनिया के सबसे पुराने किलों में से एक है यह हिमाल्दे का सबसे बड़ा किला और इंडिया का सबसे पुराना किला है इस किले में बिर्जेश्वरी मंदिर है जिसका काफी महतव है पनहाला किला महारास्ट्रे महारास्ट्रे में कोलापुर के पास सहयादरी परवत में इस किले को बनवाया गया है यह किला महाराना शाशकों की याद दिलाता है महराष्ट्रे में ज़्यादा तर किले शिवाजी के समय में बनाए गए थे तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडिएो में भारत के कुछ पुराने किलों के बारे में जानकारी दी है अगर आपको मेरे द्वाराख दी के यह जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रिये जनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा ठैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो, हैव अ गूड डे